हेलो दोस्तों, आज का दिन बहुत पवित्र दिन है, बहुत ख़ास दिन है। सबसे पहले आप सभी को संविधान दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, आज का दिन खास है, इसीलिए मैं वीडियो शुरू करना चाहता हूं भारतीय संविधान के प्रस्तावना से। तो चलिए आप लोग भी आज प्रस्तावना को दोहरा दीजिए, उसके बाद वीडियो दोस्तों शुरू करते हैं। हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष तथा लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा इसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित कराने वाली बंधुता को बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्पित होकर अपनी इस संविधान सभा में आज की तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। तो दोस्तों, ये है भारतीय संविधान की प्रस्तावना, जिस पर पूरा का पूरा हमारा जो संविधान है वो टिका हुआ है। दोस्तों, आज है 26 नवंबर और आज ही के दिन संविधान बनकर तैयार हुआ था, लेकिन संविधान लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को। दोस्तों, इसी संविधान ने हमारे देश को लोकतंत्र बनाया। अब लोकतंत्र के चार जो अंग हैं, डेमोक्रेसी के चार जो मजबूत पिलर हैं, उसे जान लेते हैं दोस्तों। दोस्तों, किसी देश में कितना मजबूत लोकतंत्र है, इन चार पिलर का मजबूत होना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो दोस्तों देखिए, चार अंग जान लीजिए। एक है संसद, भारतीय संसद और सुप्रीम कोर्ट, एक है सरकार, एक है मीडिया। तो डेमोक्रेसी, लोकतंत्र के चार मजबूत स्तंभ हैं। किसी देश की मजबूती के लिए इन चारों पिलर का मजबूत होना जरूरी है। आप लोग बताइएगा, हमारे देश में इन पिलर में से सबसे मजबूत, सबसे कमजोर कौन है? कमेंट कर दीजिएगा। इन्हीं चार मजबूत स्तंभ में से आज हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट की दोस्तों, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के परिसर में आज इतिहास रच दिया गया। आजादी के 76 साल के बाद सुप्रीम कोर्ट परिसर में संविधान निर्माता भारत रत्न बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर की प्रतिमा का अनावरण किया गया। दोस्तों, ये बहुत बड़ी बात है हमारे देश के लिए। हमारे देश के लिए आज गर्व करने वाली बात है। ये बहुत ऐतिहासिक पल है, बहुत ही गौरव वाला ये पल है और जिसे हमें सेलिब्रेट करना चाहिए, क्योंकि आज संविधान दिवस है और इस मौके पर सुप्रीम कोर्ट के परिसर में बाबा साहेब की मूर्ति लगा दी गई है। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट के सीजेआई हैं डीवाई चंद्रचूड़ साहब, और डीवाई चंद्रचूड़ साहब जब से सीजेआई बने हैं तब से वो लगातार प्रयास कर रहे थे कि बाबा साहेब की जो मूर्ति है सुप्रीम कोर्ट में लगाई जानी चाहिए। आखिरकार डीवाई चंद्रचूड़ साहब के अथक प्रयासों से ये मुमकिन हो पाया कि आज भारतीय सुप्रीम कोर्ट के परिसर में बाबा साहेब के आदम कद की मूर्ति को लगा दिया गया है और ये बहुत ही ऐतिहासिक पल है। दोस्तों, बाबा साहेब की मूर्ति का जो अनावरण किया है खुद डीवाई चंद्रचूड़ साहब ने ही किया है। इस मूर्ति के बारे में थोड़ा जान लेते हैं दोस्तों। ये जो मूर्ति जिस आधार पे टिकी है, कहा जा रहा है कि उसकी ऊंचाई तीन फीट है और इस मूर्ति की जो ऊंचाई बताई जा रही है सात फीट बताई जा रही है। अगर इस मूर्ति की वेशभूषा की बात करें तो आपको पता है कि बाबा साहेब कैसे दिखते थे, एक संविधान हाथ में लिए। और वेशभूषा की बात करूं तो वकील की भूमिका में वकील की तरह गाउन और बैंड पहने हुए नजर आ रहे हैं, हाथ में संविधान की प्रति है। दोस्तों, ऐसा नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट में सिर्फ बाबा साहेब की ही मूर्ति हो। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट में इससे पहले दो मूर्तियां लगाई गई थी, एक महात्मा गांधी जी की और दूसरी जो मूर्ति थी मदर इंडिया के म्यूरल की थी। हालांकि बताया जा रहा है कि जो मदर इंडिया की मूर्ति है उसे कहीं विस्थापित किया गया, हटाया गया है, ये भी एक खबर थी। दोस्तों, बाबा साहेब की इस मूर्ति को तैयार किया है नरेश कुमावत जी ने, जो अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त मूर्तिकार हैं। उन्होंने इस मूर्ति को तैयार किया है अथक प्रयासों से। और सुप्रीम कोर्ट परिसर में बाकी जो मूर्तियां लगाई गई हैं वो ब्रिटिश कलाकारों ने, मूर्तिकारों ने बनाया था, लेकिन ये जो मूर्ति है ये भारतीय मूल के कलाकार ने तैयार की है, इसलिए भी बाबा साहेब की ये जो मूर्ति है बेहद ही खास हो जाती है। तो दोस्तों, आखिरकार सुप्रीम कोर्ट के परिसर में बाबा साहेब की मूर्ति का अनावरण हो चुका है। लेकिन जो हमने कहा ना, लोकतंत्र के चार स्तंभ, भारतीय संसद बनकर तैयार हुआ था, याद है आपको? जब भारतीय संसद बनकर तैयार हुआ था तो वहां पर मांग उठ रही थी कि बाबा साहेब की प्रतिमा को वहां स्थापित किया जाए। तमाम नेताओं ने जोर शोर से इस आवाज़ को बुलंद किया था कि भारतीय संसद जो बनकर तैयार हुआ है वहां पर बाबा साहेब की मूर्ति कब स्थापित की जाएगी। दोस्तों, याद है आपको, जब भारतीय संसद का इनॉग्रेशन हुआ था तब वहां पर राष्ट्रपति मुर्मू जी को नहीं बुलाया गया था, ये मत भूलिएगा। सिर्फ और सिर्फ प्रधानमंत्री वहां पर अपना फोटो क्लिक करा रहे थे और राष्ट्रपति तक को वहां नहीं बुलाया गया। तमाम अभिनेत्रियों को वहां बुलाया गया जब नया संसद तैयार हुआ, लेकिन हमारी राष्ट्रपति को नहीं बुलाया गया जो एक आदिवासी समाज से आती हैं। तो लोग इंतजार ये भी कर रहे हैं कि भारतीय संसद में बाबा साहेब की मूर्ति कब लगेगी। और एक चीज़ और दोस्तों, आपको पता है राजस्थान हाईकोर्ट के परिसर में ये जो मूर्ति है किसकी है? ये मनु महाराज की मूर्ति लगी है। लोग कह रहे हैं कि ये राजस्थान हाईकोर्ट के परिसर में जो मनु की मूर्ति है इसे कब हटाया जाएगा। खास तौर से दिलीप मंडल साहब ने इसको लेकर जोर शोर से आवाज़ बुलंद की है। दिलीप मंडल साहब कह रहे हैं इस मूर्ति को अतिशीघ्र यहां से हटाया जाए, क्योंकि मनु का हाईकोर्ट के परिसर में क्या काम। जो जातिवादी लोग हैं, जो भेदभाव करने वाले लोग हैं, उनका हाईकोर्ट के परिसर में क्या काम।
हाई कोर्ट के परिसर में, सुप्रीम कोर्ट के परिसर में सिर्फ और सिर्फ संविधान निर्माता बाबा साहब की मूर्ति लगनी चाहिए। तो दोस्तों, डीवाई चंद्रचूड़ साहब ने ये बहुत बड़ा काम किया है और डीवाई चंद्रचूड़ साहब ने जाहिर तौर पर अपने इस फैसले के बाद, इस प्रयास के बाद लोगों का दिल भी जीता है, लेकिन कुछ चुनौतियां भी उनके सामने हैं। अभी डीवाई चंद्रचूड़ साहब को, सीजेआई साहब को कुछ फैसले लेने पड़ेंगे, जैसे ईवीएम पर एक फैसला लेना है उन्हें, चुनावी बॉन्ड पर फैसला लेना है, ईडी जिस तरीके से कार्रवाई कर रही है उसके पर कब कुतरे जाएंगे, कब कैसे वो छापेमारी कर रही है, कैसे वो गिरफ्तारी कर रही है, इसको लेकर अभी तीन बड़े फैसले सीजेआई साहब को लेने पड़ेंगे। और उम्मीद करते हैं बाबा साहेब की ये मूर्ति लगने के बाद और तेज़ गति से जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले हैं वो आएंगे, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे केस अभी भी सुप्रीम कोर्ट में बड़े-बड़े केस पेंडिंग हैं जिस पर फैसला आना बाकी है। तो दोस्तों ये बहुत ही ऐतिहासिक पल है। आज है छब्बीस नवंबर, तो छब्बीस नवंबर के दिन आप क्या करते हैं और कैसे इसे सेलिब्रेट करते हैं? बाबा साहेब की जो मूर्ति लगाई गई है सुप्रीम कोर्ट में, इसे लेकर आप कितने गौरवान्वित हैं और कितनी आस है? क्या लगता है कि अब जो सुप्रीम कोर्ट के जो फैसले हैं वो तेज़ गति से आने शुरू हो जाएंगे? क्या जो पेंडिंग फैसले हैं उस पर जल्दी से जल्दी निर्णय आ जाएगा? ईवीएम पर जल्दी से फैसला हो जाएगा? आपको क्या लगता है? अपनी प्रतिक्रिया आप लोग ज़रूर दीजिएगा और हाँ, अपनी राय आप इस वीडियो पर ज़रूर दीजिए। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, सहयोग करिए, वीडियो को जन जन तक पहुंचाइए जिससे देश की जनता जागरूक हो। जय भारत, जय संविधान। शुक्रिया।